क्या तुम्हें पता है कि हमें जहाँ पे सन दिखता है वो एक्चुअली वहाँ पे होता नहीं है, और sunrise और सनसेट के टाइम पे सन ये हमें थोड़ा पिचका हुआ दिखने वाला है, ये कंप्लीटली सर्कुलर नहीं दिखने वाला है। और सन हमें एक्चुअल sunrise से दो मिनट पहले ही दिख जाता है और एक्चुअल सनसेट के दो मिनट बाद भी दिखता रहता है। अब मुझे पता है कि तुम ये सोच रहे होगे कि एक्चुअल sunrise और एक्चुअल सनसेट ये क्या चीज़ें होती हैं, तो इसके बारे में हम तुरंत बात करने वाले हैं। लेकिन सन के साथ ये अजीब चीज़ें इसलिए होती हैं क्योंकि हमारा एटमॉस्फेयर ये लाइट को रिफ्रैक्ट करता है। आओ इसी के बारे में पढ़ते हैं इस वीडियो में। तो मैंने यहाँ पे बना दिया धरती और सूरज को। आओ सबसे पहले बात करते हैं कि एक्चुअल sunrise ये क्या चीज़ होती है। तो देखो, हमें पता है कि धरती ये अपने एक्सिस पे गोल गोल चक्कर काटती है और इसी कारण तो डे एंड नाइट होता है। लेकिन असल में धरती बहुत ही बड़ी है और हम इसके साथ साथ गोल गोल चक्कर काट रहे हैं, तो हमें पता नहीं पड़ता है कि हम गोल घूम भी रहे हैं। हमें लगता है कि सूरज ये हमारा चक्कर काट रही है, कुछ ऐसे। इसलिए तो हम बोलते हैं कि सन राइजेस, सूरज उग रहा है, लेकिन असलियत में तो हम गोल गोल घूम रहे हैं। अब देखो, सवाल ये है कि हमें सूरज कब उगता हुआ दिखने वाला है, कब जस्ट राइज करता हुआ दिखने वाला है, जब सूरज यहाँ पे हो या फिर यहाँ पे या फिर यहाँ पे। तो देखो, अगर तुम अपनी सीधी लाइन में देखो तो जो भी चीजें इस सीधी लाइन पे होंगी या फिर इसके ऊपर होंगी, हम उसे देख पाएँगे क्लियरली, क्योंकि उससे लाइट रेस हम तक पहुँच सकती हैं। लेकिन जो भी चीजें इस सीधी लाइन के, तुम्हारी सीधी लाइन के नीचे होंगी, हम उसे क्लियरली नहीं देख पाएँगे, क्योंकि उससे जो लाइट आएगी ना, उसे यह धरती ब्लॉक कर देने वाली है, वो हमारी आँखों तक पहुँच ही नहीं पाएगी। और देखो, इस सीधी लाइन को हम बुलाते हैं होराइजन, या फिर Hindi में मैं कहूँ तो इसे हम बोलते हैं क्षितिज। तो यानी कि जो भी चीजें होराइजन के ऊपर होंगी उसे हम देख पाएँगे, और जो भी चीजें होराइजन के नीचे होंगी हम उसे नहीं देख सकते हैं। तो मैं तुम्हें होराइजन को अच्छे समझाता हूँ। तो जिस पॉइंट पे तुम खड़े हो ना, धरती पे अगर उसी पॉइंट पे मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर दूँ, सीधी लाइन से मेरा मतलब है कि एक टेंजेंट को ड्रॉ कर दूँ धरती के इस पॉइंट पे, तो इसी को हम होराइजन बुला रहे हैं। तो हमारी सूरज ये क्योंकि होराइजन के नीचे है ना, तो इसलिए हम इसे नहीं देख पाएँगे। अगर मैं सूरज से एक लाइट रे को निकालूं तो ये तुम्हारी आँखों तक नहीं पहुँच सकती है, ये धरती की सरफेस ये इसे ब्लॉक कर लेने वाली है और ये तुम तक नहीं पहुँच पाएगी। अब देखो, इस केस में तुम्हें कुछ ऐसा दिखने वाला है। ये हो गई स्काई और ये हो गई हमारी लैंड, और यहाँ पे मैंने किसी भी सूरज को नहीं बना रखा है क्योंकि तुम सूरज को देख ही नहीं सकते हो। तो स्काई और धरती को सेपरेट करने वाली लाइन, इसी को हम बुला रहे हैं होराइजन, और हमारी सन ये अभी होराइजन के नीचे है इसलिए हम इसे नहीं देख सकते हैं। लेकिन अगर अगले ही क्षण ये हमारी सन ये थोड़ा सा ऊपर आ जाए होराइजन के, यहाँ पे कहीं, तो देखो अब सन से निकलने वाली जो रेस है ना, ये हम तक पहुँच सकती है। ये देखो हमारी आँखों तक आ सकती है और हम इसे देख लेने वाले हैं। तो तुम्हारे इस सीन में कुछ ऐसा दिखने वाला है, सन जस्ट ऊपर आने वाला होगा, और इसी को हम बोलते हैं एक्चुअल sunrise. तो यानी कि जब सन होराइजन के जस्ट ऊपर आ जाए तो होनी चाहिए एक्चुअल sunrise. लेकिन देखो अभी तक हमने एटमॉस्फेयर की बात नहीं की, धरती की एटमॉस्फेयर की। तो चलो इसे भी बना लेते हैं।
और सन को होराइजन के थोड़ा नीचे लेके आते हैं। तो आओ देखते हैं कि इस केस में क्या होने वाला है। वैसे तो सन होराइजन के नीचे है तो हमें ये दिखना नहीं चाहिए, लेकिन आओ कुछ रेस को बना के देखते हैं। तो ये मैंने बना दी सन से निकलने वाली कुछ दो रेस। अब यहाँ पे अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो ये रेस तो सीधी चली जाती और ये हमें नहीं दिखने वाली थी। लेकिन क्योंकि यहाँ पे ये एटमॉस्फेयर है ना, तो ये रेस ये अब एयर में एंटर करने वाली है वैक्यूम से, और वैक्यूम में लाइट फास्टेस्ट ट्रैवल करती है, तो जब एयर में एंटर करेगी तो ये स्लो डाउन हो जाने वाली है। और क्योंकि यहाँ पे स्पीड में चेंज आ गया है इसलिए लाइट ये थोड़ा रिफ्रैक्ट कर जाएगी, ये बेंड कर जाएगी, और क्योंकि ये जा रही है स्लोअर मीडियम में इसलिए ये लाइट बेंड करने वाली है टुवर्ड्स द नॉर्मल। आओ उसे बना लेते हैं। अब देखो इसके बारे में हमने डिटेल में बात किया था रिफ्रैक्शन के वीडियो में, तो अगर तुम्हें ये समझ में नहीं आ रहा ना तो एक बार तुम वो वीडियो को देख के आ जाओ। अब देखो ये लाइट रेस ये बेंड कर रही है और ऐसे बेंड कर रही है ना कि अब ये हमारी आंखों में पड़ने वाली है, तो यानी कि हमें कुछ ना कुछ दिखने वाला है। तो देखो हमारा ब्रेन इन दोनों लाइट रेस को पीछे की तरफ प्रोड्यूस करने वाला है, कुछ ऐसे, और जहां पे ब्रेन को इंटरसेक्शन होता हुआ दिखेगा ब्रेन को लगेगा कि यही है सोर्स ऑफ लाइट, तो यानी कि ब्रेन को यहां पे सन दिखने वाला है। तो अमेजिंग चीज ये है कि अभी भी सन होराइजन के नीचे है, तो यानी कि ये हमें नहीं दिखना चाहिए था, लेकिन एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण हम सन को अभी ही देख पा रहे हैं। तो यही मैंने तुमसे कहा था स्टार्टिंग में कि सन तुम्हें जहां पे दिखता है ये वहां पे होता नहीं है, और एक्चुअल sunrise के पहले ही हमें सन दिखना चालू हो जाता है, कुछ ऐसे। तो फिर हमने कैलकुलेट किया कि कितना टाइम पहले हमें सन दिखना चालू हो जाता है, तो ये निकल के आया कुछ दो मिनट, यानी कि सन को होराइजन क्रॉस करने में अभी दो मिनट लगने वाले हैं, लेकिन अभी ही हमें सन दिखना चालू हो गया है, sunrise पहले ही हो गया है। और यही चीज़ ट्रू है एक्चुअल सनसेट के लिए भी। देखो एक्चुअल सनसेट तब होगा जब सन होराइजन को क्रॉस करके नीचे चला जाए, उसके बाद हमें इससे कोई भी लाइट रेस नहीं दिखनी चाहिए, लेकिन एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण हम इसे दो मिनट बाद तक भी देख सकते हैं। तो यानी कि सन हमें एक्चुअल sunrise के दो मिनट पहले ही दिखने लगता है और सन एक्चुअल सनसेट के दो मिनट बाद तक भी हमें दिखता रहता है। तो अगर मैं शॉर्ट में बोलूं तो हमारी एटमॉस्फेयर ये लाइट रेस को बेंड कर देती है नीचे की तरफ, हमारे तरफ, और इसलिए हमें ऑब्जेक्ट्स ये थोड़ा ऊपर दिखने वाले हैं। और ये चीज़ ट्रू है किसी भी सेलेस्टियल बॉडी के लिए, चाहे वो सन हो, चाहे वो स्टार हो, या फिर मून हो, या फिर कोई और भी प्लैनेट, सारी बॉडीज ये थोड़ा शिफ्टेड दिखने वाले हैं। अब देखो ये जो इफेक्ट है ना शिफ्टिंग का, ये मैक्सिमम होता है उन ऑब्जेक्ट्स के लिए जो कि होराइजन के पास में हो। देखो जितना पास में होंगे ऑब्जेक्ट्स होराइजन के, उनसे निकलने वाली रेस ये उतना ही बड़ा एंगल बनाने वाली है नॉर्मल से, तो यानी कि ये रिफ्रैक्टेड रेस ये उतना बड़ा एंगल बनाने वाली है नॉर्मल से, और इसलिए इनकी जो शिफ्टिंग है ये मैक्सिमम दिखने वाली है। लेकिन अगर यही बॉडी ये सीधे हमारे ऊपर आ जाए बिल्कुल यहाँ पे, तो इनसे निकलने वाली रेस ये बिल्कुल ही नॉर्मल होने वाली है एटमॉस्फेयर के, तो यानी कि इनकी बेंडिंग तो बिल्कुल भी नहीं होने वाली है, तो यानी कि ऐसी बॉडीज ये बिल्कुल भी शिफ्टेड नहीं दिखने वाली हैं। तो यानी कि हमारे एटमॉस्फेयर के कारण हमें स्काई में ऑब्जेक्ट्स ये कुछ ऊपर की तरफ शिफ्टेड नजर आते हैं, और ऑब्जेक्ट जितना ज्यादा नीचे होंगे स्काई में ये उतना ही ज्यादा ऊपर की तरफ शिफ्टेड नजर आने वाले हैं। हाँ, ये तो जाहिर सी बात है कि अगर ऑब्जेक्ट कुछ ज्यादा ही नीचे आ गया तो उससे निकलने वाली रेस ये तो रिफ्रैक्शन के बाद भी हम तक नहीं पहुंच पाएंगी, तो हम तो उसे नहीं देख पाएंगे। लेकिन इन जनरल ऑब्जेक्ट जितना ज्यादा नीचे होगा ये उतना ही ज्यादा ऊपर की तरफ शिफ्टेड नजर आने वाला है।
और अगर यही ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ चढ़ने लग जाए तो फिर इसकी शिफ्टिंग की जो इफेक्ट है ना, ये धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। और अगर ये ऑब्जेक्ट बिल्कुल ही हमारे सर के ऊपर आ जाए तब तो इसकी शिफ्टिंग की इफेक्ट ये बिल्कुल ही जीरो हो जाने वाली है। अब यही कारण है कि क्यों पुराने ज़माने के जो सेलर्स थे ना, वो उन स्टार्स का इस्तेमाल नहीं करते थे दिशा बताने के लिए जो कि होराइजन के पास में हो, क्योंकि ये स्टार्स तो बहुत ही ज़्यादा शिफ्टेड है अपनी पोजीशन से, तो अगर वो इनको फॉलो करते तो वो तो आसानी से गुम हो जाते यार। अब देखो एक आखिरी चीज़, sunrise और सनसेट के टाइम में सन ये हमें सर्कुलर नहीं दिखने वाला है, बल्कि ये थोड़ा सा चिपटा हुआ दिखने वाला है। देखो कुछ ऐसे। तो ऐसा क्यों होता है? मैं चाहूंगा कि तुम वीडियो को एक बार पॉज करो और इसे खुद से पता लगाने की कोशिश करो। इसमें बिल्कुल ही यही वाला कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हो रहा है। तो अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो अब देखते हैं। देखो हमें पता है कि sunrise और सनसेट के समय भले ही सन हमें होराइजन के ऊपर दिखता हो, लेकिन असल में ये होता है होराइजन के नीचे, और ऐसा हो रहा है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण। और देखो हमने ये भी देखा कि जो पॉइंट जितना ज़्यादा नीचे होगा होराइजन से, ये उतना ही ज़्यादा ऊपर की तरफ शिफ्टेड दिखने वाला है। तो यहाँ देखो सन की जो बॉटम मोस्ट पॉइंट है ना, ये बहुत नीचे है कंपेयर टू सन की टॉप मोस्ट पॉइंट से। तो यानी कि बॉटम मोस्ट पॉइंट ये ज़्यादा ऊपर की तरफ शिफ्ट होने वाली है compare to top most point से। मतलब कि टॉप मोस्ट पॉइंट ये यहाँ से यहाँ कुछ एक किलोमीटर की तरफ शिफ्ट हो गई, लेकिन जो बॉटम मोस्ट पॉइंट है ना, ये एक किलोमीटर से ज़्यादा शिफ्ट होने वाली है, और इसलिए हमें सन थोड़ा सा चिपटा दिखने वाला है, कुछ ऐसे। अब यही रीज़न है कि क्यों हमारे एस्ट्रोनॉट्स को सेलेस्टियल बॉडीज की पिक्चर लेना पसंद नहीं जब वो होराइजन के पास में हो। अब आओ वीडियो को एक बार समराइज कर लेते हैं। इस वीडियो में हमने देखा कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण हमें ऑब्जेक्ट्स कैसे स्काई में शिफ्टेड नजर आते हैं। ऑब्जेक्ट जितना ज़्यादा पास में होंगे होराइजन के, ये उतना ही ज़्यादा शिफ्टेड नजर आने वाले हैं, और इसलिए हमें सन एक्चुअल sunrise के दो मिनट पहले ही दिख जाता है और एक्चुअल सनसेट के दो मिनट बाद तक हमें ये दिखता रहता है, और इसलिए sunrise और सनसेट के टाइम में सन ये हमें थोड़ा चिपटा नजर आता है।